हेलो बच्चों, तो बच्चों आज अपन इलेक्ट्रोस्टैटिक पार्ट टू का लेक्चर नंबर ग्यारह डिस्कस करेंगे। लेक्चर नंबर दस में बच्चों अपन ने यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म कैविटी की बात की थी बच्चों। Uniform cavity for conducting sphere, uniform cavity for conducting sphere अपन ने बच्चों इसकी लेक्चर नंबर दस में बात की थी। ठीक है बच्चों, एक जो लास्ट क्वेश्चन था वो लास्ट क्वेश्चन मैंने आपको दिया था और बोला था कि आप इसका आंसर बताना बच्चों। तो चलो वो क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। <clears throat> तो बच्चों आपके पास एक कंडक्टर है, एक स्पेयर स्पेरिकल कंडक्टर है बच्चों आपके पास, और इसमें यूनिफॉर्म कैविटी बनाई गई है सेंटर से ये। ठीक है बच्चों, ये आपके पास है कंडक्टर, ये कंडक्टिंग मटेरियल बच्चों। बच्चों ये कंसेंट्रिक सेल नहीं है ये दो, ठीक है। कई बच्चे समझते कि एक एक गोला ये रहा, एक गोला ये रहा। ये गोला बच्चों एक ही है जिसमें बीच में से अपन ने कैविटी बनाई है। इस सेंटर पे बच्चों एक चार्ज क्यू रखा है अपन ने, और आउटर मोस्ट पे भी एक चार्ज क्यू रख दिया अपन ने। ठीक है, तो वो यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। अब आपसे बोला गया है find out the electric field and electric potential at point A B and C, A B and C. ठीक है बच्चों, तो मैंने आपको बोला बच्चों, मैंने आपको क्या सिखाया था इसमें कि सबसे पहले अपन क्या करेंगे, जो क्यू है, ये जो पॉइंट चार्ज क्यू है और इसके यहाँ पे इनर जो सरफेस है ये ये तो बच्चों यहाँ पे इंड्यूस हो जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड, तो यहाँ माइनस के क्यू हो जाएगा। ठीक है बच्चों, इसको मैंने आपको प्रूफ भी करवा दिया था। और ये जो आउटर मोस्ट होगा बच्चों यहाँ यहाँ तो यहाँ प्लस के क्यू, यहाँ माइनस के क्यू और यहाँ पे प्लस क्यू, ये तो हो गए इंड्यूस चार्जेज। और एक प्लस के क्यू एक्स्ट्रा दे रखा है, तो टोटल मिला के कितने हो गए बच्चों यहाँ पे टू क्यू चार्ज। ठीक है, तो अपन बात करेंगे कि एक point charge point charge Q, ठीक है, एक पॉइंट चार्ज क्यू है और एक है अपने पास inner spherical, inner sphere, inner sphere और चार्ज है माइनस के क्यू, और एक है बेटू अपने पास आउटर स्फीयर, आउटर स्फीयर और यहाँ चार्ज है प्लस के टू क्यू। ठीक है, तो अपन इंडिविजुअल बात करेंगे बच्चों। एक चीज और आपको मैं यहाँ क्लियर कर देता हूँ बच्चों कि कोई पॉइंट ए, कोई भी पॉइंट है, जनरल कोई सा भी पॉइंट है पी, और इसकी सेंटर से, ये सेंटर से दूरी इसकी आर है। ठीक है, अब बच्चों देखो, यदि मेरे पास कोई गोला है, ये कोई स्फेरिकल गोला है, और इस स्फेरिकल गोले के अंदर यदि ये पॉइंट पी है, अंदर यदि कोई पॉइंट पी है, तो बच्चों इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो जाएगा, जीरो इस गोले के रेस्पेक्ट में। ऑब्वियसली बात है बच्चों, ये कंडक्टिंग गोले पे चार्ज कहाँ होता है, चार्ज हमेशा किधर होगा। यदि मैं इस गोले गोले के रेस्पेक्ट में बात करूँ तो गोले पे चार्ज कहाँ होगा बच्चों, सरफेस पे होगा, तो इनर अंदर चार्ज नहीं है, आवेश अंदर है ही नहीं, तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितना जाएगा, जीरो। लेकिन बच्चों यदि ये गोला यहाँ पे हो, ऐसे हो ये गोला, ठीक है, तो अब बोलो इस गोले के सापेक्ष इस पॉइंट पी पे इलेक्ट्रिक फील्ड लिखना है तो कैसे लिखोगे, E is equal to K, और जितना चार्ज इस गोले पे होगा, मान लो क्यू चार्ज है के क्यू, और दूरी कितनी है आर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, यदि चार्ज माइनस है तो माइनस लिखना, minus K Q by R square. Are you getting my point बच्चों? चलो, और पॉइंट चार्ज बच्चों, यदि कोई पॉइंट पॉइंट चार्ज यहाँ पे क्यू रखा है तो इसकी वजह से इस पॉइंट पी पे इलेक्ट्रिक फील्ड कितना जाएगा, K Q by R square. खत्म कहानी, समझ में आया बच्चों? चलो तो बच्चों पॉइंट चार्ज की वजह से इस पॉइंट, यहाँ पे मैंने पॉइंट ए ले लिया, यहाँ पॉइंट बी ले लिया, यहाँ पॉइंट सी ले लिया। जब मैं इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालूंगा इस पॉइंट पे तो कैसे निकालूंगा, इस केवल इस पॉइंट पे। तो पॉइंट चार्ज की वजह से बच्चों ये आर दूरी मान ली, तो पॉइंट चार्ज की वजह से, अच्छा बच्चों ये भी दे रखा है इनर आपके पास जो स्फीयर है उसकी रेडियस आर वन है और आउटर जो हो गया उसकी रेडियस are to है, आर वन और are to. अब बच्चों मुझे क्या बात करनी है कि इस पॉइंट ए पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है पॉइंट चार्ज की वजह से, तो कितना जाएगा K Q by R square, खत्म कहानी। ठीक है, इनर स्फीयर, तो बच्चों इनर स्फीयर यानी ये वाला कंडीशन बन रही है, ये वाली एक स्फीयर है उसके अंदर पॉइंट पी है, ठीक है, एक स्फीयर है उसके अंदर पॉइंट पी है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो जाएगा जीरो। आउटर स्फीयर के लिए भी बोलो अंदर तो जीरो, तो टोटल मिला के कितना हो जाएगा बच्चों K Q by R square, किस पे, at point electric field at point A पे, total K Q by R square. Are you getting my point बच्चों? बेटू समझ में आया है ये आपको? फिर उसके बाद मुझे बात करना है क्या, पॉइंट ए पे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालना है। तो पॉइंट ए पे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालना है तो बोलो बच्चों इस पॉइंट चार्ज की वजह से पॉइंट ए पे इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो जाएगा K Q by R, K Q by R. अब ये जो इनर सरफेस है माइनस क्यू वाला, ये जो माइनस क्यू गोला है ये वाला, इसके कहा है इस पॉइंट ए पे इलेक्ट्रिक फील्ड, तो पॉइंट ए पे इलेक्ट्रिक फील्ड वही होगा जो इसके सरफेस पे होगा। अब सरफेस पे पोटेंशियल कितना होता है K Q by R one, है ना, तो ये जाएगा माइनस के के क्यू, माइनस क्यों लगाया क्योंकि यहाँ पे माइनस के क्यू है, तो minus K Q by R one. Outer sphere plus two Q की वजह से बोलो क्या होगा, ए पॉइंट पे वही पोटेंशियल होगा जितना इसके सरफेस पे है, तो सरफेस पे चार्ज है टू क्यू, रेडियस है are to, तो कितना जाएगा K two Q by R two. ठीक है, are you getting my point बच्चों? तो वीडियो समझ में आ गया है ये ये वही बात है जैसे एक आपके पास आ, मैंने आपको बताया था कंडक्टिंग स्फीयर है एक, ठीक है, एक कंडक्टिंग स्फेरिकल है, उसके सरफेस पे चार्ज है, अंदर कोई चार्ज नहीं है, तो सरफेस पे जो वोल्टेज होगा वही अंदर वोल्टेज होगा। अब सरफेस पे कितना होगा वोल्टेज, रेडियस are, तो के क्यू बाई are, तो इस पॉइंट पे भी कितना जाएगा के क्यू बाई are. समझ में आया? ठीक है, कोई दिक्कत है क्या? ओके, टू टू तो इसको अपन जोड़ देंगे बच्चों, तो K Q by R K Q by R minus K Q by R one plus two K Q by R two, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़े मैं बच्चों, तो इसी प्रकार आप बी पे, सी पे और सब पे पोटेंशियल निकाल लेना। ये अपने हो गया uniform cavity for conducting sphere के लिए आंसर खत्म। ठीक, तो बच्चों अब अपन बात करेंगे Electrostatic shielding. Electrostatic shielding क्या होता है बच्चों? Electrostatic shielding, तो ये देखो, तो बच्चों जैसे मैंने ये कंडक्टर लिया, ठीक है, और इसमें मैंने कैविटी काट दी यूनिफॉर्म यहाँ पे ऐसे, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। अब बच्चों मैंने क्या करा, तो बच्चों अब अपन इसको ऐसे समझेंगे कि आपके घर पे मान लो एक ऐसा अप्लायंस है जो इलेक्ट्रिक फील्ड से इफेक्ट होता है, यानी यदि उसके आसपास इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाए तो वो क्या हो जाएगा, कुछ प्रभावशील हो जाएगा, कुछ ऐसी घटनाओं को शो करने लग जाएगा जिसको आपको पता लग जाएगा, ठीक है। यदि वो इलेक्ट्रिक फील्ड के संपर्क में आ गया तो मैं उसको बचाना चाहूँगा, जो भी अप्लायंस है अपने इलेक्ट्रिकल, तो मैं उसको बचाना चाहूँगा किससे, इलेक्ट्रिक फील्ड से। तो इलेक्ट्रिक फील्ड से बचाने के लिए मैंने बच्चों क्या करा, एक ऐसा कंडक्टर बनाया, ठीक है, और उसके बीच में एक ऐसी कैविटी बनाई, तो उसके बीच में यहाँ पे रख दिया, ये इलेक्ट्रिक अप्लायंस रख दिया मैंने इसके बीच में। अब बच्चों यहाँ पे मान लो इसके बाहर कोई चार्ज क्यू जिसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड आ रहा है, जिसकी वजह से क्या आ रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड। अब बच्चों आप मुझे बता सकते हो कि ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा क्या ये इसको इफेक्ट करेगा? नहीं। क्यों नहीं करेगा बच्चों? क्योंकि इसका जो इसके अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो केवल यहीं टर्मिनेट हो जाएगा, यहाँ पे ही टर्मिनेट हो जाएगा, ऐसे बाहर थोड़ी जाएगा बच्चों, ये ये यहीं टर्मिनेट हो जाएगा। और यहाँ का जो इलेक्ट्रिक फील्ड प्लस क्यू आएगा वो क्या होगा बच्चों, यहाँ से ओरिजिनेट होगा। तो अब देखो इंटरेक्शन कौन करेगा, केवल इसका इलेक्ट्रिक फील्ड और इसके इलेक्ट्रिक फील्ड आपस में इंटरेक्ट करेंगे, तो इस वजह से जो भी इफेक्ट होगा वो कहाँ होगा, आउटर मोस्ट सरफेस पे। इनर सरफेस पे कैविटी के अंदर बाहर के कारण कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। इसे अपन देंगे, इसे अपन बोलेंगे Electrostatic shielding. समझ में आया बेटू, Electrostatic shielding का मतलब समझ में आया ना कि अपन एक कंडक्टर के अंदर कैविटी बनाए और उस कैविटी के अंदर कोई भी इलेक्ट्रिक अप्लायंस रखा हो तो वो बाहर के एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड से कोई भी इफेक्ट नहीं करेगा। ठीक है बच्चों, समझ में आ गई बात। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि कैविटी के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड केवल और केवल ओरिजिनेट वहीं से होता है और टर्मिनेट उस सरफेस हो जाता है, तो इसका इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर आ नहीं रहा, तो इसके इलेक्ट्रिक फील्ड से वो क्या नहीं करता बच्चों, इंटरेक्ट नहीं करता। और फिर बच्चों यहाँ भी देखो कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, जीरो। तो that's why this, uh, this, uh, electric field line will not be cross, uh, will not be penetrate for this sphere, इसको पेनिट्रेट नहीं करेगी। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, समझ में आ गई आपको बात। चलो तो यहाँ पे केवल इफेक्ट आएगा, ठीक है, कोई दिक्कत है। अब बच्चों ये भी चीज़ मैंने आपको बताया कि अब ये जो चार्ज क्यू था ये पहले यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूट था, ये कैसा डिस्ट्रीब्यूट था, यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूट था, लेकिन अब इस क्यू की प्रेजेंस में अब क्या हो जाएगा, ये, ये इस प्रकार अरेंज होगा। अब देखो अब ये क्यू देखो अरेंज होगा क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड कंडक्टर के अंदर हमेशा जीरो होना चाहिए, लेकिन जब ये चार्ज क्यू आ गया तो इसकी वजह से कुछ डिस्टर्बेंस होगा, लेकिन फाइनल आंसर तो क्या बोलेंगे अपन, कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होना चाहिए, यानी यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होना चाहिए, जीरो इस पॉइंट पे। ठीक है बच्चों, ठीक है बेटू। तो अब इसके लिए अपन क्या करेंगे कि यहाँ पे जो चार्ज क्यू है वो इस प्रकार अरेंज होगा in such a manner that always inside the conductor electric field will be zero, यानी यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। इस प्रकार क्या होगा, ये अरेंज होगा। बस कहानी खत्म। ठीक है बच्चों, कोई दिक्कत है क्या? चलो तो बच्चों Electrostatic shielding ये आपका खत्म हुआ। अब इसके ऊपर अपन बेसिक सी बातें ऐसे भी कर सकते हैं कि दैनिक जीवन में Electrostatic shielding अपन कहाँ कहाँ में ले लेंगे। तो बच्चों जैसे अपने पास ये जो कार है, अपनी कार है, ठीक है, इस कार में अपन बैठे हैं बच्चों, और मान लो आपके पास लाइटनिंग अरेस्टर हो गया। लाइटनिंग अरेस्टर यानी आकाशीय बिजली आपके पास क्या हो गई बच्चों, गिर गई, ठीक है, लाइटनिंग अरेस्टर। तो बच्चों अब आप बता सकते हो कि जब एक कार के ऊपर लाइटनिंग अरेस्टर गिरेगी तो क्या इस टिंकू को कुछ नुकसान होगा? तो आंसर होगा नहीं होगा। आंसर क्या होगा, नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये जो कंड-, ये एक एज ए कंडक्टर है और ये इसकी कैविटी है, ये एक पूरा एक कंडक्टर और ये इसकी कैविटी है जिसके अंदर अपन बैठे हैं और अपन बाहर के इलेक्ट्रिक फील्ड से अपन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये हो जाता है Electrostatic shielding. लेकिन मेरे प्यारे बच्चों मान लो बिजली दमादम दमादम गिरी जा रही है और आप इसी के अंदर बैठे हो, तो आपके लाई-, आपके जो उसके बाहर की वजह से लाइटनिंग जो आती है बच्चों, चार्ज पार्टिकल जो आते हैं, तो ऊपर से जो चार, एक वही बात है, पत्थर को जो अपन बच्चों जितने ऊपर से फेंकेंगे तो वो उतनी स्पीड से आगे नीचे गिरेगा। तो इस प्रकार बच्चों जब लाइटनिंग अरेस्टर ऊपर से गिरेगी तो उसका जो वेल, वेग होगा, वेलोसिटी होगी, वो इतनी फास्ट होगी कि आपकी कार को वो डैमेज कर सकती है। और आपकी कार की बॉडी एक बार डैमेज हो गई तो फिर वो अंदर लाइटनिंग अरेस्टर आ जाएगा या फिर आपको डैमेज कर सकता है, मतलब नुकसान कर सकता है, ठीक है। लेकिन ओवरऑल यदि मैं इफेक्ट चार्ज के रेस्पेक्ट में बोलूँ तो lightning arrester will not be affected on This passenger which will be sitting on a inside the car, ठीक है, जो कार के अंदर बैठा है उसको कुछ भी नुकसान नहीं होगा, आप ये समझना चार्ज पार्टिकल के रेस्पेक्ट में। अब मैं इसके मैकेनिज्म की बात नहीं कर रहा, मान लो लाइटनिंग अरेस्टर की थोड़ा ज़्यादा तेज आ रही हो, गिर गई हो, कार डैमेज हो गई हो, वो चीज़ें अपन बात नहीं कर रहे, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, समझ में आ गया Electrostatic shielding. चलो दूसरा कॉन्सेप्ट बच्चों, एक आपके पास एक क्वेश्चन आया था जेई में, जेई में क्वेश्चन था draw electric field line, draw electric field line for a system given in a figure, ठीक है बच्चों। तो अपन को एक इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ड्रॉ करनी है, और क्या था आपके पास, एक कंडक्टर था, उसके अंदर एक कैविटी बनाई गई, यूनिफॉर्म कैविटी बनाई गई, लेकिन बच्चों जो चार्ज पार्टिकल था वो अब सेंटर पे ना रखें, यहाँ इनसाइड the charge particle यहाँ पे रखा जा रहा है, क्यों, ठीक है। अब इसकी वजह से अपन को क्या करना है, इस सिस्टम की वजह से अपन को इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ड्रॉ करनी है। तो बच्चों यदि ये सेंटर पे होता, चार्ज क्यू सेंटर पे होता, तो इससे क्या होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन क्या होगी बच्चों, ओरिजिनेट होगी, और ये टर्मिनेट होगी कहाँ पे, इन्फिनिटी पे। कहाँ पे होती है बच्चों, इन्फिनिटी पे। कैसे होगी, परपेंडिकुलर। कैसे होती है बच्चों ये, परपेंडिकुलर। ये बात समझ में आया ना। तो ओरिजिनेट भी परपेंडिकुलर होगी, टर्मिनेट भी परपेंडिकुलर होगी। अब बच्चों यदि इसके बीच में मैं एक स्फीयर रख देता हूँ, गोला रख देता हूँ, तो बच्चों गोले के हर एक पॉइंट पे यहाँ पे बोलो ये परपेंडिकुलर है, ये भी परपेंडिकुलर है, ये भी परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर। तो बच्चों यदि ये चार्ज क्यू सेंटर पे होता तो ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन अंदर बन जाती, लेकिन बच्चों ये चार्ज जो क्यू है वो कहाँ पे, इधर की तरफ। तो जब परपेंडिकुलर होगा तो यहाँ पे तो ऐसे हो जाएगा, यहाँ ऐसे हो जाएगा, लेकिन यहाँ बच्चों ये ऐसे घूम जाएगा, ये ऐसे घूम जाएगा, ये ऐसे परपेंडिकुलर, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, समझ में आया आपको ये, ये इस प्रकार ऐसे परपेंडिकुलर गिरेगा, ऐसे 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 ऐसे, समझ में आया बच्चों। और तो इसके अंदर यानी ये उठा के यहाँ रख देंगे, और बाहर तो बच्चों बाहर चार्ज क्यू यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूट होता है, ठीक है। तो ये ऐसे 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 और ऐसे, ये इसका फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है। यानी इसको यहाँ पे रख देना, कई बच्चे गलत कर देंगे, इसको ऐसे नहीं लगाएंगे, ये लो, ठीक है मेरे बेटू, समझ में आया ये आपको, ये तो ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। कोई दिक्कत है क्या? ओके, किसी बच्चे को किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। चलो बच्चों अब अपन नया टॉपिक बढ़ेंगे।